हुआ दोस्तों स्वागत आपका डियर एस्टेडी पॉइंट में आज का अमनों का जो सेशन है वो कैसलेट्स पर बेस्ट है ठीक है बहुत सारे भेतरीन कैसलेट्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आया है इसकी एक सिरीज चलने वाली है तो यह कैसलेट्स जो उनों अधिन को प्रोड़ने से पहले जो लोग नहीं है हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना है और वीडियो को को अगर वीडियो देखने के पाद वीडियो पसंद आया ज्यादा समय ना लेते हुए मैं आपने सेशन के वर माना पहला सेशन में जो पहला और सेशन में प्रूर्स क तो लोग यहां पर मार्किंग कर लेते हैं, दस रुपय के नोट, पचास रुपय के नोट, यहां का मार्किंग हो गया, सब्सक्राइब कर लेता है कि दस रुपए कि बीस रुपए ठीक होगा ठीक है फिर कि पचास रुपए और फिर सब्सक्राइब साइट से हम लोग जो है टोटल लिख देते हैं और यहां पर एमाउंट वाई में नोट करते हैं ठीक है पहले एमाउंट फिर नोट और यहां से थोड़ा सा एक चार्ट बना लेता है ठीक है कि अगरे कि यह चार्ट बन गया इसने के सुजदा क्या होगि अपना बटःते चले चले हम लोगों का सारा डेटा किसे इकत्टे दो रखर आपना अमन है वह हैं चेतन हैं और भीपक हैं अब यहांसे देखो Imagine कोना बाट रखा अमन के लिए कुछ अलग information बमन के लिए चेतन के लिए दीपक के लिए हरे के लिए अलग लए information है ठीक है अमन में देखो क्या दे रखा है देरा टू रुपीज हंड्रेड नोट वाला टोटल जो है वो कितना नोट है टू नोट है ठीक है फिर बोल रहा है अब इसको मलते है अभी 3X इसको माल लेते हैं फिर क्या बोल रखा है अमको देमाउंट पोदेज्ट इस रूपीज 840 मतलब इसका जो अमाउंट होगा वो अमाउंट 840 है अब यहां पर हमनों का स्लैस हो कि क्या लिखाएगा नंबर आफ नोट्स कि कितने नंबर आफ नोट् है कि the number of 10 rupees notice 20 more than the sum of 1500 50 और 100 से 20% अधीक है 20% की fraction 1 by 5 अधीक लिखना है 5 में एक बढ़ा के 6 बटे 5 मतलब यहां पे जो है 4X प्लस 2 का कितना है हमारा 6 बटे में 5 ठीक है इसके बाद आगे देखो यहां पे क्या है अब यह तब डेटा निकल गया ता हमको मालू में यहां पे 4X plus में 2 x 6 y में 5 इतने नोट से कितने रुपय वाले दस रुपय वाले 20 रुपय वाले 3X note है तो total amount क्या हो जाएगा 60X 50 дерu feet 4X है तो कितना हो जाएगा 200 x और 100 रुपय वाले दो हैando total amount हमें 840 ठीक है सबसे इस दोसो को जब घटा देंगे तो यह हम लोगों को क्या देदेगा 640 देदेगा 5 से काट दते हैं दो बार में 6 दुना 12 बारा चोग कितना हो जाएगा 48 48 x प्लस में 12 दुनेगा 24 और प्लस में 60 x और प्लस में इसको एक काम करते हैं 60 और 200 को एड़ करते हैं यह 260 x होजाएगा ठीक है 260 में 40 करेंगे तो हमारा 308 x होगा इस इक्वल टू 640 में 214 चला जाएगा हम लोगों होगा तो यह वजाएगा तो यहां जब एक्स रखेंगे तो 42 कितना होजाएगा एट 3 रखेंगे तो 32 होजाएगा 6 यहां पर देखो अठाइस लिए उमीद करते हैं कि यह पहला को लोगों को समझ में आ जाएगा ठीक है दूसरे कोलम की और बारते हैं दूसरा कोलम हम लोगों का क्या ब्लू रखाया जो नोट की संख्या जो 50 और 100 वाली है इन दोनों का सम इसके सम के पराबर मतलब यहां दोनों जो हैस नोट आएंगे वो कितना होना चाहिए जोड के 10 होना चाहिए च्पर ठीक है यहां पर जोड के 10 हो जाएगा आगे देखो आगे क्या बोल रखा है टोटल एमोंट पोजेश्ट इन रूपीज 10 और 20 नोट इस धियरने 20 यहां से इन दोनों से जो टोटल एमोंट पोजेश्ट हो वो 320 पोजेश्ट हो ठीक है अभी हमको नोट की संख्या नहीं मालू है तो यहां पे कुछ भी है भी अजुम नहीं करें आगे देखो Sum of rupees Sum of the number of 10 rupees note and 50 rupees is too less than 10 rupees और 50 rupees वाले note की संख्या जो है वो 2 कम है किस से 2 कम है 20 rupees note possessed by Chetan Chetan से Chetan को 20 rupees का note है इस से 2 कम है किसका 10 rupees और 50 rupees वाले की संख्या तो हमने सबसे पहले यहां पे Chetan की चर्चा की है तो हमनों क्या करेंगे सबसे पहले चेतन का निकांदे के लिए निकलेंगे चेतन कर देखो यहां पे क्या क्या रहा है ratio of the number of 10 and 20 rupees notice 4 ratio 5 10 और 20 जो है वो 4 ratio कितना में है 5 में है फिर आके देखो क्या बोड़ा and the ratio of the number of 50 and 100 rupees notice 1 ratio 1 तिसको मनों मोल गया y और y है ठीक है बोल रहा है total number of note is 40 total number of note मतलब क्या 5x plus 4x यानि 9x plus में 2y is equal to कितना है 40 है ठीक है तो यहां पर जब तुम 4 करोगे तो 9406 तो y की value तुमें क्या लेनी होगी टू लेनी होगी यहां जब 2 करोगे तो 9208 घट रहे 22 यहां पर y की value क्या लेनी होगी अब थोरा सा तुम यहां पर रिस्क ले सकते हो कि 100 वाली संखे 11 हो नहीं सकती है क्योंकि यह amount को बहुत जादा बढ़ा देगी ठीक है करीब हम लों का 1100 चला जाएगा लेकिन इसलिए हम लों यहां पर थोड़ा सा एक और step लेंगे सबसे पहले 2 पे क्योंकि हमें बहुत ज हो तो दोनों को चेक कर सकते हो आगे एक और केस के रिकॉर्डिंग ठीक है अगला केस देखो क्या है अगला बोल रखा इसी में कि amount possessed is 20 more than that of Amun Amun से 20 जादा है यानि कितना हो जाएगा 860 हो जाएगा अब नोट्स कितना है यह देखें amount possessed का मतलब क्या हो जाएगा 4 गुने 10 करेंगे तो 40x और 5 गुने 20 करेंगे तो 100x 140 x हो जाएगा प्लस में 50y and 100y कितना हो जाएगा 150y हो जाएगा और is equal to हमारा कितना है 860 अगर हमनों 11 से 0000 काट जो दे तो अमनों को देखो आसानी से निकल जाएगा हमनों को क्या रखना है पहले 4 रखना है तीक है अब यहीं से तुम देख लो 15 को क्यारा करोगे 165 हो जाएगा तो 11 वाला केस तो ऐसा ही खता हो गया ठीक है दो रखोगे तो 15 दुने का 30 और 4 रखोगे तो 14 चुछ 56 और 30 तुम्हारा कितना हो जा रहा है 86 हो जा रहा है यानि कि इस conclusion से तुम्हें क्या लिकल के आगिया एक्स बराबर में 4Y बराबर में 2 अगर तुम इस equation को solve पर नेकले जाओगे तो बहुत जादा ही लंगा हने वादा 40 निकल के आगे ठीक है आगे देखो आगे क्या है अब उन्हों वापस से जो है बमन पर आ जाते हैं क्योंकि बमन में जो चर्चा किया था वो किया था चेतन से ठीक है बमन में देखो क्या है बमन में फिर से उन्हों देख रहे है number of 50 rupees note and 100 rupees note is equal to the sum of the number of 50 and 100 possessed by a man तो यहां से हम लोग इसको x माल लेते हैं इसको y माल लेते हैं x plus y जो है वो किसके बराबर है यह a plus 2 के बराबर है तो यहां से हमारा 10 आ गया ठीक है, x plus y हमारा जो आ गया, वो कितना आ गया, 10 आ गया, ठीक है, इसके बाद देखो, इसके बाद क्या दर रखा है, इसके बाद बोल रखा है तुमसे सवाल में, total amount possessed by 10 रुपेस and 20 रुपेस, इस 320, यहाँ से इसको a माल लो, यहाँ से इसको b माल लो, 10 a plus में 20 b is equal to 320 है, सकते हैं, ठीक है, अब आगे देखो, आगे क्या बोल रखा है तुमारा, अल विटेट तो नहीं बोल सकते हो, रेकर हमारा तो बहुत ज्यादा केसे होगा, दस पदर रखा है, ठीक है, अब यहाँ से बाद क्या बोल रहा है, sum of the number of rupees 10 and 50, 10 and 50, 10 and 50, 10 and 50 is what, a plus x, ठीक है, is 2 less than that 20, 2 less than the number of notes 20, possessed by Chetan, Chetan जितना 20 rupees का notes possessed गया, उससे कितना कम है, हम लोगों का 2 कम है, तो 2 जब कम करेंगे, तो यह हम लोगों का क्या हो जाएगा, 18 हो जाएगा, a plus x हम लोगों का निकल गया, 18, ठीक है, अब यहाँ से देखो, यहाँ से आगे बोल रखा है, इसके बाद आ 20 minus में y जो दिये हुए है, वो दिये हुए है, 6 दिये है, ठीक है, अब इन सब equations है न, लोग एक common term ढूनेंगे, common term क्या ढूनेंगे, हमारे पास a, b का एक equation है, और x plus y की value मानूं, हम लोगों को इसको x plus y में convert करना है, तो यह minus को जब plus में करेंगे, तो इधर सारा जाएगा, a minus क्या है, हमनों का b है, and along with क्या है, x plus y, x plus y की value कितनी है, 10, तो हमनों 10 रख देते हैं, 18 में 6 चला जाएगा, कितना हो जाएगा, 12, a minus में b is equal to 2, और a is equal to क्या हो गया, b plus में 2, अब यहां पे a का value रख देते है, b plus 2, plus में 2 b is equal to कितना हो गया, हमारा 32, 2 चला जाएगा, तो 32, b and b क्या हो जाएगा, 3, b, 3, b is equal to क्या हो गया, 30, b से कट गया, 10 बारे में, b का value 10 निकल गया, चलो, जो जो निकलते जाएगा, उसको भरते चला जाएगा, b जब 10 निकल गया, तो a is equal to 10 plus 2, that is 12, a की value भी निकल गया, 12, ठीक है, a plus x is equal to 18, a plus x जब हमारा 18 है, तो 12 जब आगे, तो x की value कितनी आजएगी, 6 आजएगी, ठीक है, b क्या value हम लोगों का 10 निकला था, 10 जब यहां निकला हम लोगों का 6 इधर लाके कटा जाएगे, 5 की value की रा जाएगी, हम लोगों का यहां से, यह values निकल गया, तो हम लोगों को यहां पर नहीं कुछ चर्चा किये व तो हम तो टोटल एमॉंट जो है वहाँ से निकाल लेंगे ठीक है टोटल एमॉंट में जो हम लोग आएंगे तो बारा गुने 10 120 रुपए 10 गुने 20 20 रुपए 6 गुने 50 300 रुपए और 4 गुने 100 400 रुपए ठीक है एड कर दो यहां से 0 2 2 4 4 3 7 और एक कितना होगे 8 तो इसी के स साथ तुम यहां पर क्या लिख दोगे एक सेकेंड चार सो तीन सो दो सो यहां स्वारी 20 नहीं होगा यहां पर 200 बजाएगा ठीक है 200 जब हो गया नों का तो यहां से बारा गुने 120 ठीक है तो असा यहां पर देख लो फिट से 0 2 और 4 3 2 5 5 5 10 ठीक है दस सो कितना होगे हमारा 20 120 रुपय होए और साथ में नोटों की संख्या 6 चार 10 10 10 20 20 और 12 कितना हो जाएगा तुम्हारा मैं यहां पर नोटों की संख्या में निकल दे और यह तुम्हारा टुटल अमुद्द हम लोग आ जाते हैं दी दीपक के लिए दीपक के लिए क्या दे रखा है number of 10 rupees note is same as the number of 20 rupees note with Baman 20 rupees note के जितना 20 rupees note Baman का था उतना ही दीपक का 10 rupees note है यानि ये होगे 10 अनों का ठीके फिर आगे देखो आगे क्या बोल रखा है sum of 20 rupees and 50 rupees note is same 20 rupees and 50 rupees x y मान लते है sum of 20 rupees and 50 rupees note is same as the number of 10 rupees note with Baman 10 rupees note जो 12 के पास है उसके बराबर है तो x plus y बराबर में कितना होगे 12 होगे है इसके बाद आगे देखो क्या दे रखा है बोल रहा है amount possessed in 50 rupees and 100 rupees note is 500 50 rupees z की संख्या 100 rupees note की संख्या है अब लोग जट मान लेते है amount जो possessed हुआ तो 50 y 100 note है तो 100 और total कितना amount possessed हुआ 500 ठीक है 50 से काट तो दो बार में 50 से काट तो 10 बार में y plus में 2z is equal to 10 होगे है ठीक है अम जहाँ से देखो इसके बाद बाद क्या रखा है बोल रहा है ठीक है तो यहां पर हमको यह दे दिया कि यहां पर हमारे पास जो note की संख्या है वो कितनी है 24 ठीक है अब जब 24 है तो x y z निगा तो x plus y तुम्हारा 12 दिये हो है जब यहां पर 12 बैठाओगे तो z की value कितनी आ जागी तो 6 x plus y 12 है तो x value कितनी आ जागी 6 आ जागी और इसी के साथ हमारा यह जो चार्ट है यह चार्ट हम लोगों का भर गया ठीक है चार्ट जब भर गया तो जहां से लोगों इसी पर बेस जो है कुछ सवाल देगा और नहीं सवालों को देखना है कि उस सवाल को करना कैसे ठीक देखो माँ पर पहला सवाल क्या रखा है पहला बोल रखा है what is the ratio of the total amount possessed by अमन बमन चेतन एंड रिबग तो अभी तोम लोगों का इसना total amount पनक लिखना बागी यह तोम लोग यहां से देख रहते हैं 10 गुने 10 कितना हो जाएगा 100 6 गुने 12 कितना हो जाएगा 120 6 गुने 5 कित 720 और यह हम लोगों का यहां से हो गया total अब हमें इसी का ratio पूछ रहा है किसका किसका पूछ रहा है 840 का 1020 का फिर 860 का और फिर 720 का 0,0,0 and 0 काटतो 2 से काटतो 42 बार में 2 से काटतो 51 बार में 43 बार में and 36 बार में कितना आ गया ratio 42 ratio 51 ratio 43 ratio and 36 जो की option number 9 का है option number की है ठीक है उम्मीद करता है यहां तक clear होगा अगले सवाल पर बढ़ते हैं अगला देख हो क्या है next क्या बोल रखा है next बोल रखा है what is the difference of the total amount possessed in rupees 50 ठीक है what is the difference of the total amount possessed in rupees 50 पचास रुपए का जो नोट पोजेश्ट हुआ है 100 रुपिस नोट पोजेश्ट रुपिस नोट पोजेश्ट हुआ ठीक है difference निकालना total amount 50 and 100 का and the total amount possessed in 10 and 20 considering all of them सभी लोगों का मतलब 50 रुपे और 100 रुपे से सभी का जितना amount आया है ठीक है और 10 रुपे और 20 रुपे से सभी का जितना amount आया उनका difference बराना है तो यहां से तुम देखो कैसे इसको असाली से कर सकते हो 6, 6, 12, 12, 18, 20 20 और 2 कितना हो गया 20 तो 22 गुने में कितना हो गया 50 प्लस में, दो, दो, चार, दो, छे, छे, चार, दस, दस गुने में कितना हो गया, 100, ठीक है, एक इसका डिफ्रेंस निकलना है इन दोनों के साथ, यहां प्याज़ो, बारा दुना 24, 24 और 16 एड करोगे तो कितना हो जाएगा, 24 और 34, और 10 करोगे तो 50, दस गुने में कितना हो प्लस में जाते हैं, 6 दुना, 12, 12, 10, 22, 22 और 20 कितना हो जाएगा, हमारा 42, 42 गुने में कितने रुपय वाले होगे, इन दोनों का डिफ्रेंस निकालना है, अब तुम यहां से क्या कर सकते हो, दोनों का जब तुम डिफ्रेंस निकालोगे, यहां पर मैं लिख देता हूँ, 10 जबो हर जगा से 10 common देगो तो 22 गुने क्या हो जाएगा तुम्हारा 5 हो जाएगा जो कि 110 होता है यहां पर उल्रेडी 100 है माइनस कर दो यहां से आजाओगे तो यहां पर 10 common लेगा 50 बचार यहां पर 2 बचेगा 24 तो कितना हो जाएगा सब्सक्राइब अब यहां से देखो 210 माइनस में ठीक है एड़ कर दो यहां से चार और आठ पांच कितना हो जाएगा ठीक है और अलॉंग विद दस का मल्टिपल जब यहां से घटाएंगे तो 66 और 1076 गुने में 10 कितना हो जाएगा हमारा 760 रूपीज हो जाएगा और इसी के साथ हमारा यह जो एंसर है वो है 760 ठीक है अगले सवाल पर बढ़ते हैं अगला देखो के रहां नेक्स्ट बोलर करनों को यहां पर्सेंटेट जब पूश दिया है अवरेज में तो आवरेज निकालना कोई जरूरी नहीं है और यहां पर ध्यान तो चेतन और दीपक का बोल रहा है कितना अधिक है है तो सबसे पहले चेतन और डिपक का है कितना 40 एंट 24 डाट इस 64 ठीक है और अमन और वामन का कितना है हमारा अमन और वामन का ध्यान लगते हैं कभी-कभी यह 6.67 परसेंट 6.66 परसेंट भी देता है इस दोनों चीजे जो हैं बात बराब है इससे कोई अंदर नहीं आने वाला है ठीक है चब अगला परते हैं अगला से वाल देको क्या अगला से अमन और वामन से दस दूस्ट रूपया और वाले तो कितना है चार दो छे याने की कितना हो जाएगा 600 अगा और वीस रूपय वाले कितना है ठीक है फिर आजाते हैं हम लोग चेतन और दीपक में चेतन और दीपक के वाले में कौन-कौन से नोट में बोलना है दस रूपय और पचास रूपय वाले दस रूपय वाले 16 और 10 कितना हो गया 26 26 क्या हो जाएगा 260 ठीक है अब तुम या तो इसका इंक्रिमेंट निकाल दो को अजर निकाल दो से की अच यहां से अजर काटेंगे और 6.stop कारवें और 8. trump निकाल दो रिए सक्षाप तुम हीं कितने कपी देखा है इदर सफ्से अब निकाल तो पर्सेंटेज इंक्रिप रहें 23 गुनिये में कितना है 100 है इसी पो जब तुम सॉल्फ करोगे तो यही तुम्हें देगा 39 13 बाइमें 33 परसंट जो कि आपने लोग का ओप्सन नमबर कौन सा है और यह हम लोगों का एंसर एक इसको लिटरली तुम्हें तो यहां से बारा यहां से सोल ठीक है यहां से दो और यहां से छे यानी की सोल और बारा कितना हो जाएगा तुम्हारा 16 रबारा हो जाएगा 28 1 22 कितना हो जाएगा 30 तीस औरर 6 कितना हो गिया 36 किसके साथ निकालना है अमन और दीपक का 20 और 50 वाले 62 और पाशास वाले से ठीक है तो यहां पे दो और यहां लिए 16، इनिए दोनों का अंतर निकालना है अंतर कितना निकल किया गया वीश और आप सान नंबर के अप्लोड करते हैं, उमीद करते हैं आपको ये CASHLAT समझ में आना होगा, वीडियो अगर समझ में आ수ैया तो वीडियो को लाइप गरूर करना है, और सेयर आफिको करना है जितनों प्रिवेस को बहुत सारे सेशन हम लोगों ने अप्लोड कर रहे हैं अगर आपको तकलीफ होती है तो इसको ध्यान में रखेंगे और ध्यान नहीं पूछे जाते हैं और बहुत से वेडियोस एक्जाम्स में यह कैसलेट आने की समभवना बुक्त आता होती है ठीक है तो बने रहना है हमारे साथ बने रहे डिया इस्ट्रेटीव पॉइंट के साथ बनाते रहे हमारे सवालों को हमारे चैनल से भी जूर सकते हैं आप